तो उदयनिधि स्टालिन को सनातन पर टिप्पणी से पहले सनातन की व्याख्या समझनी चाहिए थी। सनातन का मतलब है जो सतत है, सर्वत्र है, और सनातन को खत्म करने के लिए सूर्य, चंद्रमा, वायु और जल को भी खत्म करना होगा, जो जीवन के रहते तो फिलहाल संभव नहीं है। खबरों में आगे बढ़ेंगे। दिल्ली से बड़ी खबर सामने आ रही है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की तैयारियां तेज हो गई हैं। एलजी वीके सक्सेना ने तैयारियों का जायजा लिया है। जी ट्वेंटी के लिए दिल्ली तैयार। वीके सक्सेना का कहना, तीन दिन भारी वाहनों पर दिल्ली में रहेगी रोक। 9, 10 और 11 सितंबर को दिल्ली में रोक रहने वाली है। तीन दिनों में 207 ट्रेनें रद्द की गई हैं। तीन दिनों के लिए ये 207 ट्रेनें रद्द की जाएंगी। तीन दिन भारी वाहनों की जो आवाजाही है वो दिल्ली में बंद रहने वाली है। अगर आप दिल्ली वासी हैं तो ये सूचना आपके लिए। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के लिए दिल्ली है तैयार। विश्व पटल पर इतिहास लिखने का इंतजार। तीन दिन भारी वाहनों की आवाजाही दिल्ली में बंद। अगर आपका भी है कोई काम तो इन तीन दिनों से पहले यानी कि 9, 10, 11 इन तीन तारीखों से पहले निपटा लीजिए, क्योंकि काम तीन दिनों के लिए अटक जाएगा।
आप अगर पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो दुनिया में इंडिया की इमेज जो है बहुत बड़ी होने वाली है। अगर इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो दिल्ली के अंदर जो दस हजार के आसपास लोग आ रहे हैं इस वक्त, वो कितना बड़ा बिजनेस भी क्रिएट करेंगे। उसके साथ साथ जो वर्ल्ड लीडर्स आ रहे हैं, ये पहली दफा ऐसा हो रहा है कि डेवलप्ड कंट्रीज के head of the states India में आ रहे हैं। ऐसे तो बहुत सारे हेड ऑफ स्टेट्स आते रहते हैं, लेकिन एक साथ इतना बड़ा नंबर में और वो भी डेवलप्ड कंट्रीज के लोगों का आना अपने में बहुत बड़ी घटना है। जी ट्वेंटी की मेजबानी करना कोई आसान काम नहीं है, लेकिन ये चैलेंज ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने एक्सेप्ट किया और हम सब की ड्यूटी थी कि उसमें अपना जितना भी दे सकते हैं देने की कोशिश करें। और क्योंकि अब दिल्ली नेशनल कैपिटल है और हमारी ड्यूटी बनती है कि हम उसको सजाएं संवारें और जो भी मेहमान यहाँ पर आ रहे हैं उनको एक ऐसा एहसास करा के यहाँ से भेजें कि दिल्ली ही नहीं भारत देश जो है वो मेहमान नवाजी के लिए जो जाना जाता था वो वास्तव में उन्होंने प्रूव करके दिया।
तो चलिए ग्राउंड जीरो का रुख करते हैं। नमित त्यागी संवाददाता सहयोगी हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। नमित, दिल्ली तैयार है, मेहमानों का इंतजार है। 9, 10, 11 तारीख के लिए एक विशेष मेमोरेंडम जारी हुआ है। भारी वाहन दाखिल नहीं हो सकते, इसके अलावा ट्रेनें रद्द की जाएंगी, उड़ानें भी प्रभावित होंगी, कई हद तक धैर्य रखना होगा।
देखिए, बिल्कुल जी ट्वेंटी सम्मेलन को लेकर दिल्ली जो है वो पूरी तरीके से मेहमान नवाजी के लिए तैयार है। हालांकि इन तीन दिनों के अंदर आठ, नौ और दस सितंबर को दिल्ली वासियों को काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ सकती है, लेकिन सुरक्षा व्यवस्था और जो ट्रैफिक के मुताबिक जो कल पूरी तरीके से फुल दिन जो रिहर्सल थी वो की गई। सुबह आठ बजे से लेकर रात ग्यारह बजे तक रिहर्सल चली और आज भी जो फुल रिहर्सल है वो दिल्ली की सड़कों पर चल रही है। तीन चरणों में ये रिहर्सल की जा रही है। सुबह साढ़े आठ बजे से बारह बजे तक का पहला चरण है, इसके बाद साढ़े चार बजे से छः बजे तक का दूसरा चरण और शाम को सात बजे से ग्यारह बजे तक का तीसरा चरण जो है वो दिल्ली के अंदर रिहर्सल के रखा गया है, जिसको लेकर जो ट्रैफिक पुलिस है उनकी तरफ से भी एडवाइजरी जारी की गई है। कई सड़क जो मार्ग हैं उनको बंद रखा गया है। फिलहाल मंडी हाउस की तस्वीर और यहाँ पर भी देखिए जो ये मंडी हाउस का राउंड सर्कल है, यहाँ पर देखिए जो ध्वजे हैं वो लगा दिए गए हैं, सभी देशों के जो झंडे हैं वो लगा दिए गए हैं। इसके अलावा अगर हम कल बात करें तो कल जो पूरे दिन रिहर्सल चली थी उसमें हमने देखा था जो जितनी भी Delhi police के तमाम जो जवान हैं उनके अलावा जो केंद्रीय सुरक्षा एजेंसियां हैं, चाहे एसपीजी की बात करें, एनएसजी की बात करें या आईबी की बात करें, तमाम एजेंसियों ने जिन जिन रूट से जो वीवीआईपी का कॉरिडोर निकलेगा उस रास्तों पर पूरी गहन जांच की, जांच पड़ताल की कि आखिर वहां पर सुरक्षा के लिहाज से कोई चूक ना रह जाए। सीधे तौर पर बात करें तो जितने भी डेलीगेट्स दिल्ली के अंदर आएंगे वो सुबह पहले महात्मा गांधी की समाधि राजघाट भी जाएंगे, तो जिस रास्ते से होटल के जिस रास्ते से जो समाधि स्थल पर पहुंचेंगे यानी कि राजघाट तक पहुंचेंगे उस पूरे रास्ते की भी रेकी की गई। वहां पर कौन कौन सी ऊंची इमारतें हैं, वहां पर जो कमांडो तैनात किए जाएंगे या फिर ट्रैफिक की किस तरीके की व्यवस्था रहेगी, ये जो तमाम चीज़ें हैं इनको लेकर जो फुल रिहर्सल थी वो की गई थी। इसके अलावा राजघाट से प्रगति मैदान जहां पर ये पूरी बैठक होगी जी ट्वेंटी सम्मेलन की, वहां तक किस रास्ते से जो कॉरिडोर है वो निकलेगा उस रास्ते की जांच पड़ताल की गई। इसके साथ साथ जिन होटलों के अंदर जो डेलीगेट्स रुके होंगे, जो वीवीआईपी रुके होंगे, प्रगति मैदान से जिस रूट से उन होटल्स तक उन मेहमानों को पहुंचाया जाएगा उस रूट पर भी पूरी तरीके से रिहर्सल की गई।
बिल्कुल नमित, देखिए रिहर्सल लगातार की जा रही है, कार कोड रिहर्सल भी की गई थी इस दौरान। और मैं आपसे भी समझना चाहूंगी, एयरपोर्ट से लेकर के भारत मंडपम तक तेईस किलोमीटर का ये दायरा, या उसके अलावा हम बात करें दिल्ली एनसीआर के बीच में जहां जहां होटल्स में स्टे है, एयरपोर्ट से लेकर के उसके बीच की दूरी, कहा जा रहा है कि इसके बीच में एनएसजी कमांडोज को तैनात किया जाएगा। कितनी सच्चाई, कितनी टुकड़ियां तैनात रहेंगे?
देखिए, बिल्कुल एनएसजी के साथ साथ जो एसपीजी की टीम्स हैं वो भी इस पूरे रूट पर जो है वो डिप्लॉय की जाएंगी, क्योंकि दो बातें हैं। पहला ये कि एक तरफ तो जो बाहर से डेलीगेट्स आएंगे उनके लिए दिल्ली को पूरी तरीके से सजा सजाया और संवारा जा रहा है, जिसमें जो केंद्र सरकार की जो विभाग हैं वो लगे हुए हैं। इसके अलावा दिल्ली सरकार की पीडब्ल्यूडी विभाग की बात करें या फिर एमसीडी की बात करें, दिल्ली के अलग अलग इलाकों में जो है वो स्वच्छ भारत अभियान के तहत जो है सौंदर्यीकरण को लेकर दिल्ली को सजारा और संवारा जा रहा है। इसके साथ साथ सुरक्षा में कोई चूक न रह जाए और इसके साथ साथ जो ट्रैफिक की समस्या रहती है उसको लेकर भी तीन दिन हालांकि दिल्ली के अंदर पूरी तरीके से लॉकडाउन रहेगा और जो रूट आप बता रही हैं उस रूट पर कई एनएसजी कमांडो की जो टुकड़ियां हैं उनको तैनात किया जाएगा। एयरपोर्ट से लेकर जिन होटलों के अंदर डेलीगेट्स रुकेंगे उस पूरे रूट को ब्लॉक कर दिया जाएगा। हालांकि कुछ लोगों के अंदर ये अभी शंका है कि जी ट्वेंटी सम्मेलन के दौरान जो तीन दिन रखे गए हैं, जिन तीन दिनों में लॉकडाउन रहेगा, उन तीन दिनों में क्या खुलेगा क्या बंद रहेगा। तो इसमें दो तीन चीजें मैं क्लैरिफाई कर दूं। पहला तो ये कि जो दिल्ली मेट्रो है वो पूरी तरीके से सुचारू रूप से चालू रहेगी। हालांकि जो प्रगति मैदान का मेट्रो स्टेशन है वो नौ सितंबर सुबह पाँच बजे से दस सितंबर रात के ग्यारह बजे तक वो पूरी तरीके से बंद रहेगा, वहां पर आप बाहर नहीं निकल सकते हैं। इसके अलावा जो दिल्ली मेट्रो है वो पूरी तरीके से चालू रहेगी। और ये जो नई दिल्ली डिस्ट्रिक्ट का जो पूरा इलाका है यहाँ पर जो बाहरी वाहन है उनकी पूरी तरीके से उन पर प्रतिबंध रहेगा और सात दिसंबर रात बारह बजे के बाद से ही जो दिल्ली के बॉर्डर्स हैं उनको सील कर दिया जाएगा और बाहरी जो कमर्शियल वाहन है उनकी एंट्री पर पाबंदी लगा दी जाएगी।
चलिए, बहुत शुक्रिया नमित हमारे साथ जुड़ने के लिए, अहम जानकारी साझा करने के लिए।